हर हर महादेव, आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज के इस वीडियो में आपको एक jin साधना बताएंगे जिसका नाम है जैतान जिन्न, यानी अनलहक जैतान जिन्न। ठीक है, इसका एक शब्द है जो इसी के नाम का है, जिसका जप करना है और उसका जप करने से ये जैतान जिन्न है वो सिद्ध होता है। इसकी साधना ज़्यादा लंबी नहीं है, ये साधना तीन दिन से तीन से सात दिन के अंदर वैसे इसकी सिद्धि हो जाती है, लेकिन अगर पूर्ण रूप से सिद्धि नहीं होती है तो आपको इस साधना को लंबे समय तक बढ़ा के लगभग इकतालीस दिन तक करना पड़ेगा, जिसमें संपूर्ण सिद्धि हो जाती है। ये साधना आप कहीं भी कर सकते हैं, चाहे घर पर भी कर सकते हैं, बाहर कहीं खंडर में कर सकते हैं, एकांत जगह में कर सकते हैं, जहाँ भी आपकी इच्छा हो वहाँ कर सकते हैं। लेकिन उसके लिए क्या करना पड़ेगा कि इसका कोई भी भोग वगैरह है तो ये साधना करने के बाद में आपको अपनी बस्ती से बाहर कहीं दूर जाके वो रख के आना होगा। अपने घर पे ना रखे इसका भोग, अगर इसका भोग है तो वो आप बाहर जाके रख सकते हैं। आपको क्या करना है कि इसके भोग में वैसे तो एक करेला का भोग लगता है, उसके साथ में सुपारी वगैरह रख के करेला का भोग लगाते हैं। अगर वो नहीं होता है तो आप सफ़ेद मिठाई कोई सी भी लीजिएगा, उसका एक पीस काफ़ी है। आप रोज़ाना भोग में देंगे तो बेहतर रहेगा। वो लेके भी आप उसका क्या करना है कि जहाँ पे भी अपने साधना शुरुआत करते हैं वहाँ पे रख के फिर इस मंत्र का जप करना है और फिर आगे का प्रोसेस करना है। आपसे निवेदन है, आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा, ताकि आपको और नई साधना मिलती रहेगी। ये एक जैतान जिन्न है जो कि पवित्र jinn है और बहुत ही नेक दिल jinn है। ठीक है, ये एक मतलब विशेष दिव्य रूप में jinn माना जाता है। वैसे जिन जिन्नातों की दुनिया में जिन jinnat होते हैं उनके अलग-अलग कैटेगरियाँ होती है, उनके अलग-अलग रहने के, खाने के, सब कुछ अलग-अलग सिस्टम होते हैं। लेकिन ये जैतान जिन्न है, ये बिल्कुल शुद्ध और पवित्र jinn है, तो किसी भी इंसान के साथ में ये बुरा नहीं करता है। ये एक खुदा का भेजा हुआ फरिश्ता होता है। आपको शाम के समय में ये साधना करनी है और इसका भोग आपको कह दिया कि घर के बाहर कहीं भी रखना है। इसका मंत्र एक छोटा सा मंत्र है, जो आप सुन लीजिएगा। अनलहक जैतान, एक शब्द का ये इसका नाम ही है, अनलहक जैतान। बस यही इसका जप है। ये आपको ग्यारह सौ एक बार जप करना है, यानी आप मान लीजिए ग्यारह माला जप करना है। और आपको माला में हकीकी माला मिलती है, काले हकीकी तो बेहतर है, नहीं तो ग्रीन हकीक है तो भी बेहतर है। आप हो सके हकीकी, इसमें कोई सा हकीक है तो वो भी मिलेगा तो चलेगा। रुद्राक्ष का प्रयोग ना करें। इसके अलावा आपके कपड़े वगैरह हैं तो वो आप ज़्यादातर वाइट कपड़े यानी सफ़ेद कपड़े आप काम में ले सकते हैं और साफ़ सुथरे जगह पे ये साधना करनी है। अब इसमें प्रोसेस तो साधनाओं में काफ़ी लंबा चौड़ा काफ़ी बड़ा होता है, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको शॉर्ट तरीके से जो बता रहा हूँ उसी अनुसार आप करेंगे तो उसमें यह होता है कि आपको सुरक्षा वगैरह का स्वयं को ध्यान रखना पड़ेगा, किसी से सुरक्षा लेना जो भी है वो अपने तरीके से आप कर लीजिएगा। मैं केवल यहाँ पे आपको इसका मंत्र बता रहा हूँ जो मैंने बता दिया और इसका प्रोसेस है जो सामान्य वो बता रहा हूँ। तो इस प्रकार से ये साधना करनी है, शाम के समय करनी है। अनलहक शैतान, इसका जप भी यही है और इसका नाम भी यही है और ये इसका मंत्र है। तो इस प्रकार से ये करने के बाद में ये सब कुछ कार्य करते हैं और बड़ा नेक दिन है और कभी भी किसी को ये कोई नुकसान नहीं पहुंचाता है और सुरक्षा भी करता है। काफ़ी कुछ इससे फ़ायदे भी होते हैं जो आप सिद्ध करेंगे उसके बाद में फ़ायदों की गिनती की जाएगी, पहले करने से मतलब नहीं है। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करना और इसका जप वगैरह आप करके मंत्र दे रखा है इसी का ही करें। हर हर महादेव।